हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं mivi duopods A25 TWS के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। And अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदने में इंटरेस्टेड है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो दोस्तों ये है प्रोडक्ट पैकेजिंग। आप देख सकते हैं पूरा मतलब एक प्लास्टिक का सील मिलता है। तो इसको खोल लेते हैं ताकि थोड़ा सा प्रोडक्ट अच्छे से दिखा, मतलब प्रोडक्ट का पैकेजिंग देख सके, उसके बाद खोलेंगे भी। तो चलिए खोल लेते हैं हम प्लास्टिक को। ऑलराइट दोस्तों, हमने प्लास्टिक को निकाल लिया है। अभी थोड़ा सा पैकेजिंग देख लेते हैं, उसके बाद प्रोडक्ट को भी देखेंगे। तो आप देख सकते हैं मिवी का लोगो है। ये मैंने रेड कलर ऑर्डर किया था तो रेड कलर का स्टिकर आप देख सकते हैं। Duopods A25 true wireless earphones, deep and powerful bass, made in India, Bluetooth 5.0। Right side में क्या लिखा है, engineered and made in India. इस तरफ पुश द लिमिट्स, बस पीछे के तरफ कुछ और लिखा है क्या, proudly made in India, 1 year limited warranty. All right, चलिए खोलते हैं दोस्तों। एंड दोस्तों ये मैंने खुद खरीदा है, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है एंड एक लाइक एंड एक कमेंट करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। एंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर ही लीजिए। ओके, तो प्रिटी टाइट था दोस्तों, इसलिए मैंने ब्लेड से खोल लिया। अभी चलिए खोलते हैं प्रोडक्ट, मतलब ये पैकेज को। ऑलराइट, तो पहले हमको दिखता है 1 ईयर वारंटी रजिस्ट्रेशन के बारे में एक बुकलेट है। फिर एक बुकलेट है, मीवी लिखा हुआ है, welcome to the crew. Alright, फिर हमारे पास है जो यूज़र मैनुअल, यूज़र मैनुअल भी आपको दिखा देता हूँ खोल के। तो this is the complete user manual. Okay, चलिए यूज़र मैनुअल को रख देते हैं साइड में। नेक्स्ट हम देख लेते हैं हमारा प्रोडक्ट। तो this is how the product looks. Okay, इधर कुछ एक्सेसरीज हमको मिलेगा, वो देख लेते हैं पहले। तो एक्सेसरीज का इधर खोलने के लिए इजीली टैब मिल जाता है। Okay, so here's the cable. So it's type C cable दोस्तों। Yes, it's type C, nice. ये एक मेरा डाउट था कि कौन सा वाला चार्जिंग मैकेनिज्म आएगा, तो it's type C which is good. And extra earbuds भी अंदर है, आपको दिखा देता हूँ मैं वो भी। ओके, तो these are the extra earbuds.
चार मिलेंगे, आप देख सकते हो। ऑलराइट, तो अभी मेन चीज देख लेते हैं, हमारा जो TWS है। तो this is how it looks, Mivi लिखा हुआ है, पीछे टाइप सी का चार्जिंग मिल जाएगा आपको। खोल लेते हैं हम। ओके, तो this is how the case looks. अब देखेंगे कि ये not fully glossy but not fully matte finish, somewhere in between है। खोल के देखेंगे तो इवन द ईयरबड्स भी एकदम सिमिलर डिजाइन में ही है। थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ क्लोजअप में। This is how it looks. इधर भी आप देखेंगे मीवी का लोगो है एंड एलईडी भी आप देख सकते हैं, रेड कलर का जल, रेड नहीं ऑरेंज कलर का जल रहा है। एंड चार्जिंग के लिए भी आप देख सकते हैं इधर एक एलईडी जलता है। तो अभी हम फर्स्ट टाइम सेटअप करेंगे। तो पहले जो केस है उससे हम ईयरबड्स को निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं दोनों को निकाल लेते हैं, ठीक है। निकाल के अपने फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन कर लेते हैं। आप ऑलरेडी देख सकते हैं ये पेयरिंग मोड में आ गया है क्योंकि both the lights are blinking. आप देख सकते हैं इधर ब्लिंक कर रहा है, इस तरफ ब्लिंक कर रहा है, तो that's basically pairing mode. Already दिखा भी रहा है, आप देख सकते हैं ब्लूटूथ ऑन है and Mivi Duopods A25 pairing pair okay. तो 100% बैटरी है, आप देख सकते हैं। And it also supports AAC mode, that's a good thing. तो बस सिंपल था दोस्तों, पेयरिंग हो गया है। तो दोस्तों आपने unboxing देख लिया, फर्स्ट टाइम सेटअप भी देख लिया। अभी हम देखेंगे एक्सपीरियंस Review, तो कैसे लगा मेरे को ये TWS use करके। पहले स्टार्ट करते हैं डिजाइन से दोस्तों। तो इसमें एक्चुअली चार कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, black, blue, white and red. मैंने रेड वाला ऑर्डर किया था दोस्तों क्योंकि देखना चाहता था एक्चुअली इस प्राइस सेगमेंट में उतना ज्यादा कलर ऑप्शंस मिलता नहीं है, तो red was something very unique, तो मैं सोचा रेड देखते हैं कैसा है। एक्चुअली अगर आप कलर देखेंगे इसका फोटो में, तो मैं लिंक जैसे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर उसमें आप रेड देखेंगे तो उसका कलर थोड़ा अलग ही लगेगा, whereas in real life this is actually red colour and थोड़ा डार्किश रेड है, वेराज फोटो में थोड़ा अलग दिख रहा था। मटेरियल की बात करें दोस्तों तो it is kind of like matte finish, एकदम लाइटली मिवी लिखा है। एंड अगर हम आ, मतलब ईयरबड्स की बात करें तो ये भी मैट फिनिश ही है दोस्तों। ऑन द मतलब इस पार्ट पे आपको मैट फिनिश मिलेगा।
ठीक है, इस पार्ट में मैट फिनिश मिलेगा, बट अगर हम ऊपर के तरफ चले तो इट इज ग्लॉसी फिनिश, तो it's kind of a dual tone. Even आप केस में भी देखेंगे, इधर आपको एक ग्लॉसी का ना, मतलब ग्लॉसी का एक लाइन स्ट्रिप मिलेगा एंड ऊपर नीचे तो मैट फिनिश है। तो डिजाइन इज गुड दोस्तों, इन ईयर स्टाइल डिजाइन है। कंफर्ट की बात करूं तो ये थोड़ा सा आपको शुरू में बड़ा लग सकता है। क्यों? क्योंकि आप डिजाइन देखिए दोस्तों, इट्स क्वाइट मतलब बड़ा टाइप लगेगा दिखने में। एक्चुअली जब आप पहली बार पहनेंगे तो थोड़े देर के लिए आपको लग सकता है कि इट्स स्लाइटली बिग, मतलब not for long, for some time at start, but एक बार पहनने के बाद इट्स गोना बी वेरी मतलब इजी टू, मतलब कंफर्टेबल हो जाता है, कभी भी मतलब प्रॉब्लम नहीं आएगा। बट शुरू में आपको थोड़ा सा लग सकता है कि बड़ा है क्या, तो आप देखेंगे कुछ ऐसा दिखने में रहेगा, ठीक है, रेड कलर वाला। तो कंफर्ट वाइज नो इश्यूज, थोड़ा देर आपको पहनने के बाद यूज टू हो जाएंगे, उसके बाद पता भी नहीं चलेगा कि आप पहने हैं कि नहीं, फिर चेक करना, अच्छा पहना है क्या, ओके ठीक है। तो comfort was good. Sound quality के बारे में बात करते हैं। लकीली इसमें एएसी मोड का सपोर्ट है दोस्तों 2021 में, that has become a necessity. AAC mode का सपोर्ट रहना ही चाहिए एंड थैंकफुली इसमें भी एएसी मोड का सपोर्ट है। तो sound was good, it was more, अगर वन वर्ड में बोलूं, बेसी साउंड है दोस्तों। अगर आपको बेस पसंद है you are gonna like this. Bass मतलब एकदम बहुत थम्पिंग टाइप बेस मिलता है। बिकॉज ऑफ दैट थोड़ा सा ट्रेबल थोड़ा सा लगेगा कि कम लग रहा है कंपेयर टू बेस, क्योंकि बेस को बहुत ज्यादा बढ़ा के रखा है इन्होंने। तो bass will be very thumpy, but treble थोड़ा आपको कम सुनाई देगा, वॉइस इज ऑल्सो क्लियर। तो अगर आपको बेस पसंद है दोस्तों तो this is gonna be good in AAC mode. But suppose आपको थोड़ा सा ज्यादा बैलेंस साउंड ज्यादा पसंद है, उतना बेस आपको उतना पसंद नहीं आ रहा है सपोज, तो फिर मैं क्या किया, चेक किया एसबीसी मोड में कैसा आ रहा है साउंड, क्योंकि एसी मोड में तो yes it's quite bassy, SBC mode में I am happy to say that bass कम हो जाता है दोस्तों, ओवरऑल ज्यादा बैलेंस साउंड मिलता है। कभी कभी कुछ टीडब्ल्यूएस में क्या रहता है कि एसी मोड में क्लैरिटी ज्यादा रहता है, एसबीसी मोड में डालेंगे तो क्लैरिटी एकदम कम हो जाता है, बट इसमें वैसा नहीं है। इसमें क्या होता है कि बेस थोड़ा कम हो जाता है तो बैलेंस रहता है, बट क्लैरिटी लूज नहीं होता है, which is a good thing. तो अगर आपको ज्यादा बैलेंस साउंड पसंद है तो फिर एसबीसी मोड में रखिए, अगर आप बेस के फैन हैं तो फिर एसी मोड में रखिए। और एक चीज मैंने नोटिस किया है कि नॉर्मली टीडब्ल्यूएस में अगर किसी को बेस पसंद रहता है तो हम क्या करते हैं, इक्वलाइजर में जाके बेस थोड़ा और भी बढ़ा देते हैं देखने के लिए कितना तक बढ़ सकता है। तो वही इफेक्ट एक्चुअली कंपनी ने बाय डिफॉल्ट करके रखा है। तो अगर आप इक्वलाइजर में कोई भी ईयरफोन्स यूज करते हैं, इसमें इक्वलाइजर में बेस बढ़ाते हैं तो कैसे साउंड आता है, वैसे ही बाय डिफॉल्ट इसमें करा है, तो बेस इज वेरी गुड। तो बेसी साउंड चाहिए, this will be a very good option.
माइक के बारे में बात करते हैं। ड्यूअल माइक मिलता है दोस्तों, एंड कॉल करके देखा कोई भी प्रॉब्लम नहीं था, क्लियर था। बट एक चीज मैंने नोटिस किया, माइक का क्वालिटी के बारे में बात करें तो थोड़ा सा डिस्टॉर्शन है। नाउ कॉल के समय अगर आप किसी के साथ बात करेंगे तो उतना उनको समझ में नहीं आएगा। बट मैंने एक माइक सैंपल का रिकॉर्डिंग किया था, उसमें थोड़ा सा मुझे लगा कि स्लाइटली डिस्टॉर्शन लगा। आप सुन लीजिए, आपको भी पता चल जाएगा माइक का मतलब क्वालिटी कैसा है।
हेलो दोस्तों, ये जो ऑडियो आप सुन रहे हैं via the mic of the duopods A25। आप बताइए आपको कैसे लग रहा है माइक का क्वालिटी। एंड वीडियो अगर अभी तक अच्छा लग रहा है तो एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा ही दीजिए। Bye bye.
ऑल राइट, नेक्स्ट बात करते हैं लेटेंसी की। ऑल राइट, इसमें कोई भी गेमिंग मोड तो मेंशन नहीं किया है, बट सरप्राइजिंगली मैंने एक्चुअली चेक किया इसका लेटेंसी गेम खेल के, and there is slightly but it is very less compare to बहुत सारे टी डब्ल्यू एस में गेमिंग मोड रहता नहीं है तो उसमें डिले ज्यादा रहता है। इसमें एक्चुअली सरप्राइजिंगली इवन दो कोई भी गेमिंग मोड है नहीं, बट लेटेंसी बहुत ही कम, मतलब थोड़ा सा लगा। But I am a beginner gamer, मैं ज्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट जितना भी खेला इट वॉज लाइक आप मतलब एकदम कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो हो सकता है आपको थोड़ा नोटिस हो, थोड़ा सा डिले, बट नॉर्मल गेमर्स मुझे लगा नहीं कि ज्यादा डिले मिल रहा है। तो according to me at least like a normal type gamer, beginner type gamer, मुझे तो लेटेंसी एकदम कम लगा दोस्तों, विच वाज सरप्राइजिंग, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था इसमें कोई भी गेमिंग के लिए लेटेंसी कम रहेगा। तो लेटेंसी एज नॉर्मल स्टैंडर्ड देखेंगे तो इसमें डेफिनेटली कम लेटेंसी है। बैटरी लाइफ के बारे में बात करते हैं। कंपनी का क्लेम है थर्टी आवर्स टोटली चलेगा and seven point five hours on a single charge चलेगा। अभी रियल लाइफ में तो इससे कम ही रहेगा, मैं अभी बैटरी लाइफ पूरा तो टेस्ट नहीं कर पाया, but according to the segment pretty decent battery life ही आपको मिल जाता है इसमें। टाइप सी का चार्जिंग ही मिलता है, which is also one more good thing, क्योंकि अगेन ट्वेंटी ट्वेंटी वन है तो चार्जिंग तो टाइप सी होना ही चाहिए। प्लस टाइप सी में क्या रहता है कि ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि हम हमेशा लगाते हैं निकालते हैं लगाते हैं निकालते हैं। तो टाइप सी में क्या रहता है, रिवर्सिबल रहता है, तो किसी भी मतलब ऐसे लगाइए ऐसे लगाइए, खराब होने का चांसेस बहुत कम रहता है। तो good that they have given type C. कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें I P X four certified water resistant आपको मिल जाएगा। फिर टच कंट्रोल्स मिलता है, तो बेसिकली आप ऐसे टच करते हैं इस पार्ट में या इस पार्ट में तो टच कंट्रोल्स काम करता है। And touch controls are very nice easy, मतलब एक्चुअली आप देखेंगे इस तरफ फ्लैट दिया है, ये पूरा पार्ट एकदम फ्लैट है, तो इसका एडवांटेज जो रहता है कि इजीली आप दबा सकते हैं कहीं भी, मतलब खोजने का जरूरत, अच्छा इधर है क्या इधर है क्या, तो इट्स फ्लैट, तो एक बार में ही मेरे को समझ में आ गया था कहाँ प्रेस करना है। एंड It work very nicely, कोई भी इश्यूज मुझे नहीं लगा। प्ले, पॉज, नेक्स्ट ट्रैक, मतलब previous track, voice assistant, reject call, ये सब आप कर सकेंगे। नेक्स्ट ब्लूटूथ 5.0 का भी सपोर्ट है दोस्तों इसमें। प्राइस के तरफ चलते हैं तो प्राइस है अभी लॉन्च प्राइस है डबल वन डबल नाइन। अभी हो सकता है प्राइस इंक्रीज भी हो सकता है, I don't know, but currently जब मैं बना रहा हूँ double one double nine. Exact pricing के लिए लिंक दूंगा, वो चेकआउट क्लिक करके देखेंगे तो एग्जैक्ट प्राइसिंग आपको मिल जाएगा। एंड वन ईयर का वारंटी मिलता है। अभी फाइनल कंक्लूजन के तरफ चलते हैं, क्या मुझे इसमें अच्छा लगा। Number one, there are lot of colour options available, तो दिखने में अच्छा रहेगा। आप देखिए मैं जैसे पहना हूँ ऐसे चार कलर ऑप्शंस है, तो डिपेंडिंग ऑन आपका टेस्ट कैसा है, आपको डार्क कलर चाहिए, ब्राइट कलर चाहिए, डिफरेंट ऑप्शन चूज करने के लिए है। सेकेंड, इन ईयर टाइप डिजाइन है तो गिरता नहीं है। आप देखिए प्रॉपर फिटिंग रहता है एंड कंफर्टेबल भी रहता है एंड साउंड एक्सपीरियंस भी अच्छा रहता है, क्योंकि इन ईयर टाइप डिजाइन में एनवायरनमेंट का साउंड ज्यादा सुनाई नहीं देता, बाहर का साउंड, तो good fitting and comfortable. Sound भी बेसी साउंड आपको मिलता है अच्छा, मतलब वो थंप जो बेस का रहता है वो आपको मिल जाता है। And latency was a surprise inclusion की लेटेंसी भी इसमें आपको कम मिलता है। Finally made in India product है दोस्तों, तो that is also a good thing. तो अगर आप इंटरेस्टेड है इसे खरीदने में तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate rcmediahouse। आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.